पणके बचाने का अन्दोलन है है कि जो शिक्षा प्लानी की अप्लाइब हो रहा है इसको रोकरे की जरूरत है तो कि अदर सिर्ख जो वंचित समुदा है जो जरीव है जो आदिवासी है जो महिला साथी है नोग सिख्षा से वंचित होंगी तो हम लोग इसके खिलाब खड़े हैं और यह अंदोलन में हम लोग सभी से आवाहन कर रहे हैं इस देश में जितने इनिवर्शिटी है जितने कॉलेज हैं सभी छातरों से हमने आवाहन किया है कि आप इस मूंट में हमारे साथ खड़ा परफ़ाइब साथी है उन लोग भी जाकर के मेडिकल की पढ़ाइब कर सके वह लोग भी आई आई टी में दाख्ला ले से के वह लगी पाहिए लेकिन आज का जो सरकार उसने शिक्छा को बेच दिया है हमारी लडाई उसके खिलाब चल रही है हमारी इसके निए उसके लिए कि जो जो देश के जो गरीब जो गाओं में जो लोग बसते हैं उनलोग का भी प्रजेंस हो उनलोग का भी अडमिसन भी स्पिध्याले में हो चाहा जेन्यू में हो चाहा जेश के अधर निवस्टी में हो रही बात जो जेन्यू की जेन्यू का अगर सिच्छा आज सस्ती है तो बात को हम लोग आज तक इंसीवर्ट कर पाए थे लेकिन आज का जो सरकार है फिर से उस नहीर सन को तोड़ने में लगी हुई है फिर से हो सिक्षा को कमॉलिटी बनाना चाहती है फिर से वह सिक्षा को ब्रेशना चाहती है इसलिए आज जो जेुन मोगा जो लूट सब्सक्रा लोग भी आए थे आप लोग को पता होगा कि असोका और जिंदा इंवर्ष्टी जो है वहाँ पर दस लाग से जादा बीए का प्रगाम का कोर्स है लेकिन वह लोग इस दर्द को समझ रहे हैं कि सिच्छागर महंगी हो गई उस्तों लोगों को पर क्या भीटेगी उसलिए दसे चेहीं हो यहें ऑपने तरीके से खूल करके सामने आये और सरकार सो सवाल और कि आपको जो सुक्छा है वो सस्ती करने पड़ेगी निसूल करने पड़ेगी और सभी किने सब्सक्राइब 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 sł bends प्रवोक करने के लिए और हमको डिस्ट्राइब करने के लिए चाहिए जो भी हो इनको एक्दम दावजो नहीं देना है प्रवोक क्या जाए प्रवोक क्या जाए एक दम दावजो नहीं देना है एक दम कोई धान नहीं देना है और हम लोग यहां के शांतिपूर्वाद परिकेदे प्रेस कॉंफरेंस करने आए हैं हां वो खरेंगे हम अपनी सच्चाइ दिखाएंगे यह अगर नहीं प्रवोक करने की कोशिश करेगा उसको प्लीज हाईलाइट नहीं दो अज़ेख्या नहीं दो रहां करना चाहता हूं क्योंकि चुब है जब इन दोनों को डिटेन किया गया और सबसे पहली बात यह है कि इनको डिटेन किया गया बहुत समझळे तरीके से शचे शांत हो जाय। सुन लीजे बात को बहुत सब्सक्राइब करके डिटेन कया है। अगर जेनु चात्र संग के ओफिस बेरल को डिटेन किया जाए तो चात्र जो है दिफपर्स हो जाएंगे उसके बाद जो हुआ वहां आपके सामने रखना चाह रहा हूं और जिन लोग को डिटेन किया उनको दोबारा मारा गया है बस में बठा के ये बाते इन दोनों ने कही हमने उसके बाद जहां में आपर रोकने लाए कोहिश किया गया हमने अपने रूट में थोड़ा बदलाओ करके आरके पुरम से होते हुए जोरबा के तरफ हम गए और वह पास तो डूर जाए मैं दॉट या हुए जवागम करें वाद से लिए है करभा प्रॉपल ने कि लिए बाते हुए लिए इसमय को किया से निदी एगए गर